हेलो स्टूडेंट्स, मैं कमलेश कुमार सिन्हा Competition Community के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका फिर से स्वागत करता हूं। आज हम देखेंगे जो si के सब इंस्पेक्टर के जो हमारी सीरीज़ चल रही है उसको ही हम कंटिन्यू कर रहे हैं, और जो पिछले जो कुछ टॉपिक्स चल रहे थे मुगल काल के, उसी टॉपिक्स को हम लोग धीरे-धीरे आगे बढ़ाते जा रहे हैं। तो आप इस वीडियो को देखने पहले एक बार पिछले वीडियोस को जरूर देखिएगा ताकि आपको थोड़ा सा आगे का जानकारी मिल सके। चलिए शुरुआत करते हैं इतिहास के इस वीडियो को। पंजाब में, पंजाब में अमृतसर नगर को स्थापित किया गया। पंजाब में अमृतसर नगर को स्थापित किया गया। तो अमृतसर जो शहर है, है ना, अमृतसर जो शहर है, उस समय गुरु रामदास ने इसकी स्थापना की थी। गुरु रामदास, तो गुरु रामदास ने जब इसकी स्थापना की तो वो टाइम था अकबर का, अकबर का। और अकबर के समय में, अकबर के समय में सिखों के चौथे गुरु हुआ करते थे कौन? आपके रामदास, गुरु रामदास, चौथे गुरु, सिखों के चौथे गुरु रामदास। रामदास को अमृतसर शहर बसाने के लिए 500 बीघा जमीन अकबर ने दी थी, अकबर ने दी थी। क्लियर है? साथ ही साथ जो इनके सिखों के पहले गुरु हुए, सिखों के पहले गुरु, उनका नाम है गुरु नानक। पहले गुरु, सिखों के पहले गुरु, सबसे पहले गुरु होंगे सिखों के पहले गुरु, वो कौन है? गुरु नानक। और सिखों के अगर आपको दसवें गुरु पूछा जाए, सिखों के दसवें गुरु, तो सिखों के दसवें गुरु आपके हैं गुरु गोविंद सिंह। साथ ही साथ गुरु तेग बहादुर जो हैं सिखों के नौवें गुरु हैं, सिखों के नौवें गुरु जिनकी हत्या, जिनकी हत्या औरंगजेब ने कर दी थी। औरंगजेब ने, क्योंकि इसके पुत्र की सहायता गुरु तेग बहादुर ने की थी, इस कारण से औरंगजेब ने सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या की थी। इसे भी आप याद रखेंगे। वह कौन सेना नायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने 1659, सोलह सौ उनसठ में शिवाजी को खत्म करने के लिए या दबाने के लिए भेजा था या कैद करने के लिए भेजा था? इनायत खां, अफजल खां, शाइस्ता खां या सैयद बांदा? सैयद बांदा। तो यहाँ पर, यहाँ पर जिसे भेजा गया था, जिसे भेजा गया था उसका नाम था अफजल खां। अफजल खां, अफजल खां को सोलह सौ उनसठ में, सोलह सौ उनसठ में बीजापुर के सुल्तान ने भेजा था, जहां पर अफजल खां की हत्या, अफजल खां की हत्या किसके द्वारा कर दी गई? शिवाजी के द्वारा कर दी गई थी। अफजल खां के बाद एक और व्यक्ति आया था जिसका नाम है शाइस्ता खां। इसे भी याद रखिएगा, शाइस्ता खां आया था आपके शिवाजी को पकड़ने, बट ये भी क्या रहा, विफल रहा। और इन्हीं के बाद अफजल खां सबसे पहले आया, फिर आपका शाइस्ता खां आता है, इन्हीं के बाद आया था जयसिंह, और इस जयसिंह को भेजा था किसने? औरंगजेब ने। और जयसिंह के साथ ही, जयसिंह के साथ ही शिवाजी की एक संधि हुई थी जिसे हम जानते हैं सोलह सौ पैंसठ की संधि, और इस संधि का नाम है पुरंदर, पुरंदर की संधि, पुरंदर की संधि या ट्रीटी ऑफ पुरंदर भी आप बोल सकते हो। ट्रीटी ऑफ पुरंदर जो जयसिंह और शिवाजी के बीच हुई थी। तो आपको एग्जाम में पूछेगा कि क्रम में जमाइए कि कौन-कौन आया था शिवाजी को पकड़ने, तो आप बताएंगे पहले अफजल खां, फिर शाइस्ता खां, फिर जयसिंह आए, और जयसिंह कहीं ना कहीं इस चीज़ में सफल हुए। और उनके बीच में शिवाजी और जयसिंह के बीच में कौन सी संधि हुई? पुरंदर की संधि हुई। शिवाजी के अष्टप्रधान को सदस्य विदेशी मामलों को देखरेख करता था। विदेश मंत्री कौन था शिवाजी के अष्टप्रधान में? जैसे आप जानते हैं शिवाजी के अष्टप्रधान में एक पेशवा नाम का भी एक पोस्ट हुआ करता था, पेशवा। और आगे चलकर कहीं ना कहीं मराठा जो साम्राज्य है शिवाजी के, शिवाजी के बाद आगे चलकर मराठा साम्राज्य यही पेशवा संभालेंगे, पेशवा संभालेंगे। तो अष्टप्रधान में पूछा गया कि जो विदेशी मामलों की देखरेख कौन करता था, तो विदेशी मामलों की देखरेख जो करा करता था वह था सुमंत। सुमंत, सुमंत जो था विदेश मंत्री हुआ करता था उस समय का। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथों में थी? औरंगजेब की डेथ। तो सबसे पहले समझें कि औरंगजेब का जो कार्यकाल था मुगल वंश में वो कब से कब तक था। तो औरंगजेब का जो कार्यकाल था 1658 से 1707 तक, 1707 तक औरंगजेब का काल था। यानी 1707 में किसकी मृत्यु हो गई? औरंगजेब की मृत्यु हो गई। तो इस समय पर कौन शासन में था इसे पूछा है। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिख रहे हैं, संभाजी, राजा राम, ताराबाई और जीजाबाई। जीजाबाई तो होगा ये, एक बार चीजों को समझ लीजिए। शिवाजी, जब शिवाजी की डेथ होती है, शिवाजी की मृत्यु होती है 1680 में, 1680 में शिवाजी की मृत्यु के बाद इसका जो बेटा है, इनका जो बेटा है, शिवाजी का जो बेटा संभाजी कहीं ना कहीं शासन करता है। संभाजी का शासन चलेगा 1680 से नवासी तक, 89 तक। संभाजी को, संभाजी को कहीं ना कहीं औरंगजेब के द्वारा मार दिया जाता है। 1689 में संभाजी की हत्या कर दी जाती है। और जब संभाजी की हत्या कर दी जाती है उसके बाद जो शासन करते हैं उनका नाम है राजा राम। और राजा राम जो होते हैं शिवाजी के भाई होते हैं। और राजा राम का जो शासन चलेगा 1689 से 1700 तक, 1700 तक। फिर होगा ये कि राजा राम की मृत्यु बहुत ही कम समय में, यानी बहुत ही कम ड्यूरेशन में हो जाती है। और राजा राम के बाद इसका शासन जो संभालती है उनकी पत्नी, उनका नाम होता है ताराबाई। ताराबाई कहीं ना कहीं यहाँ शासन संभालती है। और ताराबाई जो है अपने अल्पवयस्क बेटे को, अपने एक छोटे बेटे को जिसका नाम होता है शिवाजी द्वितीय, शिवाजी द्वितीय को शासन में बैठा दी, शिवाजी द्वितीय को। यानी कि ताराबाई का जो समय चलेगा, इसका भी टाइम ड्यूरेशन याद रखिएगा, 1700 से 1707 तक। यानी औरंगजेब की मृत्यु के समय जो शासन में थी, शासिका जो थी ताराबाई थी। और ताराबाई किसको बैठाई थी गद्दी पे, राजगद्दी पर? अपने बेटे शिवाजी द्वितीय को। बट इनडायरेक्टली जो सपोर्ट कर रही थी वो कौन थी, शासन कर रही थी वो कौन थी, ताराबाई। तो यहाँ पर फिर से देखिए, शिवाजी जब खत्म हुए तो शिवाजी के बेटे संभाजी यहाँ शासन में आए और 1680 से नवासी तक इन्होंने शासन किया, 89 तक। उसके बाद कौन आए, शिवाजी के भाई आए, क्योंकि यहाँ पर हत्या हो गई थी किसकी, संभाजी की। उसके बाद राजा राम आए, राजा राम का टाइम 89 से 1700, 1700 से 1707 तक कौन रहेंगी, ताराबाई रहेगी, ताराबाई। तो ताराबाई जो है औरंगजेब की मृत्यु के समय थी, उनका शासन था। तो औरंगजेब की मृत्यु के समय ताराबाई यहाँ पर शासन कर रही थी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। एक इतिहासकार पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा हुआ कौन था? यहाँ पर इतिहासकार, एक इतिहासकार जिसने देखा, लड़ा किसने उसके बारे में नहीं पूछा है, जिसने देखा उसके बारे में पूछा है। तो यहाँ पर पानीपत की तीसरी लड़ाई के बारे में याद करें आप, 1761 में इसे लड़ा गया था, 1761 में लड़ा गया और ये पानीपत की तीसरी लड़ाई लड़ा गया था <clears throat> अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली के द्वारा, अहमद शाह अब्दाली के द्वारा। और इनके विपक्ष में, इनके विरोध में, यानी जिनसे इन्होंने लड़ा वो कौन थे, मराठा शासक थे, मराठा शासक, मराठा शासक। और इस युद्ध को, इस 1761 के पानीपत के तीसरी लड़ाई को देखने वाले थे काशीराज पंडित, काशीराज पंडित, काशीराज पंडित। या बोला जाता है कि ये भयंकर, ये युद्ध जो हुआ पानीपत का थर्ड युद्ध, या बोलना चाहिए थर्ड बैटल ऑफ पानीपत जो हुआ, ये इतना भयंकर युद्ध था कि बोला जाता है कि मराठाओं में, मराठाओं के घरों में एक भी ऐसा सदस्य नहीं था जो इस युद्ध में मारा ना गया हो। और ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट बैटल भी हुआ, इस कारण से भी बोला यह भी जाता है, एक और चीज़ बोली जाती है कि इस युद्ध में ये डिसाइड नहीं हुआ कि शासन कौन करेगा, दिल मराठा साम्राज्य में शासन कौन करेगा ये चीज़ डिसाइड नहीं हुआ, या दिल्ली पर शासन कौन करेगा ये चीज़ डिसाइड नहीं हुआ। इस पर डिसाइड ये हुआ कि भारत में कौन शासन नहीं करेगा, नहीं करेगा। ये चीज़ इस चीज़ में, इस युद्ध में थर्ड बैटल ऑफ पानीपत में डिसाइड हो गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट बैटल था। किसने देखा? काशीराज पंडित ने। हुआ कब? 1761 में। किसने लड़ा? अहमद शाह अब्दाली ने। और दूसरी तरफ कौन थे? मराठा, मराठा। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम शासक, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? शाह आलम प्रथम, मोहम्मद शाह, बहादुर शाह या जहांदार शाह? जहांदार शाह। तो ये बात है उत्तर मुगल काल की, post Mughal era, post Mughal era की। औरंगजेब का समय जब खत्म होता है उसके बाद उत्तर मुगल काल शुरू होता है। तो उत्तर मुगल काल के शासक सबसे ज़्यादा अयोग्य शासक हुए, उनकी गिनती अयोग्य शासकों में होती है। एक भी शासक वहां पर ऐसा नहीं था जो अपनी सत्ता को संभाल सके। तो उस समय की बात की जा रही है, जो मयूर सिंहासन पर बैठा वह था मोहम्मद शाह रंगीला, मोहम्मद शाह रंगीला अंतिम शासक था। ये जो था यहाँ पर अंतिम शासक था और इसका जो ड्यूरेशन था 1719 से 1748 तक यह इस गद्दी पर बैठा, इस गद्दी पर बैठा। अब ये मयूर सिंहासन जो है, मयूर सिंहासन पर ये अंतिम शासक ऐसा क्यों बोला जा रहा है? इसके समय में, किसके समय में? मोहम्मद शाह रंगीला के समय में एक ईरान का शासक, ईरान का शासक आया था, ईरान का शासक आया था जिसका नाम था नादिर शाह। नादिर शाह, नादिर शाह का आक्रमण हुआ था मोहम्मद शाह रंगीला के टाइम में और वो टाइम था 1739 का टाइम। 1739 में नादिर शाह का जब अटैक हुआ मोहम्मद शाह रंगीला के काल में और यहाँ पर जब लाल किले में प्रवेश कर गया नादिर शाह, तो वहां पर शाहजहां के टाइम में बना हुआ मयूर सिंहासन उसे मिला और यह मयूर सिंहासन को ही लूट लिया था कौन? नादिर शाह, ईरान का शासक नादिर शाह इसे लूट लिया था। ठीक है, तो आपको पूछेगा कि ये मयूर सिंहासन किसने बनवाया था, तो आप बताएंगे किसने बनवाया था? शाहजहां ने अपने समय में बनवाया था और कहाँ रखवाया था इसे? लाल किला में, लाल किला में। ठीक है, और कभी और पूछे कि इस मयूर सिंहासन का वास्तुकार कौन था या बनाया किसने था, तो आप बताएंगे बादल खां ने इसे बनाया था, बादल खां ने इसे बनाया था। इसी मयूर सिंहासन में एक और चीज़ याद रखिएगा कि इसमें कोहिनूर हीरा भी जड़ा हुआ था, जिसे भी, जिसे आपका नादिर शाह लूट कर ले गया। तो ईरान के शासक नादिर शाह ने कब अटैक किया? मोहम्मद शाह रंगीला के समय अटैक किया। और यहाँ क्या लूटा मुगल शासकों से? यहाँ पर लूटा मयूर सिंहासन, जिसका निर्माण बादल खां ने किया था शाहजहां के काल में। क्लियर? अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा नीला जल योजना या बोलना चाहिए blue water policy, blue water policy से संबंधित है? तो ब्लू वाटर पॉलिसी से संबंधित कौन सा है ये बताना है। The Almeida, Albuquerque, Dupleix, Robert Clive, Robert Clive. तो यहां पर चार यूरोपियों के नाम लिखे हुए हैं, इनमें से कौन सा करेक्ट है जो ब्लू वाटर पॉलिसी अपना है? तो ये बात है पुर्तगालियों की, यानी जो यूरोपियंस आए उनमें सबसे पहले आए पुर्तगाली। तो पुर्तगालियों में, पुर्तगालियों में एक वायसराय बनकर आया था जिसका नाम था Francisco de Almeida, Francisco de Almeida. और फ्रांसिस्को डी अल्मीडा ने यहाँ पर ब्लू वाटर पॉलिसी अपनाई, ब्लू वाटर पॉलिसी। इस ब्लू वाटर पॉलिसी के तहत इसने पूरे हिंद महासागर पर, हिंद महासागर पर एक छत्र राज बना लिया था। यानी कि किसी भी दूसरे देश की नाव यहाँ पर प्रवेश करने से पहले उनको क्या करना होता था, कहीं ना कहीं परमिशन लेना पड़ता था। किनसे? पुर्तगालियों से। यानी पुर्तगालियों ने बोला जाए तो पूरे भारत के जितने भी तटीय क्षेत्र है वहां पर कब्जा कर लिया था पुर्तगालियों के द्वारा। तो इसी पॉलिसी को क्या बोली गई? ब्लू वाटर पॉलिसी बोली गई। अब एक और सिस्टम उस समय पर पुर्तगालियों के द्वारा चालू किया गया था, उसे भी आप याद रखिए, उसे हम बोलेंगे कार्ड्स आर्मेड़ा काफिला व्यवस्था, कार्ड्स आर्मेड़ा काफिला व्यवस्था, इसकी भी शुरुआत पुर्तगालियों के द्वारा की गई थी। अब इस कार्ड्स आर्मेड़ा काफिला व्यवस्था में क्या होगी, जैसे कोई अगर विदेशी नाव यहाँ आना चाहती है या विदेशी कोई आना चाहता है, कोई देश का, यूरोपीय देश का कोई आ रहा है और वो चाहता है कि इंडिया में बिजनेस करे, इंडिया में बिजनेस करे, व्यापार करे, तो व्यापार करने के लिए उसकी जब नाव आएगी तो उस नाव के लिए उसको परमिशन लेनी होगी, परमिशन लेनी होगी, जिसे क्या बोला गया, उस परमिशन को कार्ड्स बोला गया, कार्ड्स बोला गया। और परमिशन किन से लेना है, पुर्तगालियों से। तो उनकी नाव जो प्रवेश करेगी और व्यापार करेगी उसके लिए एक परमिशन ली जाएगी, उसे बोला गया कार्ड्स, और इसी को बोला गया कार्ड्स आर्मेडा काफिला व्यवस्था, जिसके अंतर्गत यहाँ पर कोई भी नाव बिना अनुमति के प्रवेश नहीं कर सकती थी। क्लियर, इस चीज को याद रखिएगा। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था, रियल फाउंडर पूछा गया है पुर्तगालियों का। जैसे आपको याद होगा पुर्तगालियों में, पुर्तगालियों में वास्को डी गामा जो है, वास्को डी गामा 1498 में वास्को डी गामा आ चुका था और कहाँ आया था, कालीकट में पहुंच चुका था, कालीकट में, कालीकट में। बट ये पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक नहीं है, इसने पुर्तगालियों को यहाँ स्थापित नहीं किया। आगे चलकर पुर्तगाली वायसराय आए, पुर्तगाली वायसराय जिसमें, जिसमें आपका Albuquerque, Albuquerque, Alfonso de Albuquerque, ये हुआ आपका वास्तविक संस्थापक। क्यों ने, क्योंकि इसने पुर्तगाली शक्ति का विस्तार किया और 1510 में, 1510 में इसने गोवा को जीत लिया। 1510 में बीजापुर के शासक, बीजापुर, एक बीजापुर के शासक आदिल शाह, बीजापुर के शासक आदिल शाह से इसने गोवा के क्षेत्र को पूरा जीत लिया और यहाँ पर अपना मुख्यालय भी स्थापित इसने कर लिया था। इसी कारण से अल्बुकर्क को, अल्बुकर्क को क्या बोला जाता है, वास्तविक संस्थापक किसका, पुर्तगाली शक्ति का। एक और ऑप्शन के बारे में यहाँ पर बताता हूं मैं आपको, जो बार्थोलोम्यू डियाज है, बार्थोलोम्यू डियाज, बार्थोलोम्यू डियाज ने ही आपका Cape of Good Hope, Cape of Good Hope की खोज की थी और 1487 में की थी। चौदह सौ सत्तासी में, चौदह सौ सत्तासी में क्या खोज की थी इसने, कैप ऑफ गुड होप की खोज की थी। यानी आपके वास्को डी गामा के पहले भी एक व्यक्ति निकले थे आगे, और कौन थे वो, बार्थोलोम्यू डियाज, जिन्होंने कैप ऑफ गुड होप की खोज 1487 में की थी। इसके बाद आपका कोलंबस निकला था भारत की खोज के लिए समुद्री मार्ग से। उसके बाद जो सफलता प्राप्त की उसने की थी वो है वास्को डी गामा 1498 में, चौदह सौ अंठानवे में सफलता मिली। कौन से मार्ग से, समुद्री मार्ग से, सी रूट से, है ना। मोस्टली कई लोग बोलते हैं कि भारत की खोज करने वाला पुर्तगाल का एक नाविक था, एक व्यापारी था जिसका नाम था वास्को डी गामा, बट ऐसा नहीं है। ये समुद्री मार्ग से खोजा हुआ जगह था भारत, यानी पहले कोई समुद्री मार्ग यानी रास्ता नहीं हुआ करता था या कोई आता नहीं था, इस कारण से पहली बार जानकारी मिली थी आपको समुद्री रास्ते की। क्लियर।
अगला, निम्नलिखित में से कलकत्ता का संस्थापक कौन है? कलकत्ता, कलकत्ता जो आज के टाइम में कोलकाता के नाम से हम जानते हैं, भारत का एक इंपॉर्टेंट शहर है और अंग्रेजों का भी मुख्य केंद्र हुआ करता था। कलकत्ता व्यापारिक केंद्र हुआ करता था। तो इस कलकत्ता की स्थापना करने वाले थे ऑप्शन नंबर बी आपके जॉब चार्नक। जॉब चार्नक ने कलकत्ता शहर की स्थापना तीन शहरों को मिलाकर की थी। एक था खुद कलकत्ता, एक तो खुद कलकत्ता ही था, दूसरा इसमें मिलाया गया गोविंदपुर को, गोविंदपुर को दूसरा शहर था इसमें गोविंदपुर, और तीसरा था सुतानती, सुतानती, सुतानती। तो यहाँ पर तीन क्षेत्र को मिलाकर कलकत्ता, गोविंदपुर और सुतानती को मिलाकर क्या बसाया गया आपका? कलकत्ता शहर को बसाया गया। और किसके द्वारा बसाया गया? जॉब चार्नक के द्वारा, जॉब चार्नक के द्वारा। साथ ही साथ एक और आप नाम देखिए, गेराल्ड आंगियर। गेराल्ड आंगियर ये नाम भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने बॉम्बे शहर को बसाया था, बॉम्बे शहर को। तो गेराल्ड आंगियर ने कौन सा शहर बसाया? बॉम्बे शहर को बसाया, बॉम्बे शहर को बसाया, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा है? कलकत्ता को बसाने वाले कौन है आपके? तो कलकत्ता को जिन्होंने बसाया वो है आपके जॉब चार्नक, जॉब चार्नक। अगला क्वेश्चन, भारत में 1613 में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री, पहली फैक्ट्री, पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? गोवा, बंगाल के हुगली में, आरकोट में या सूरत में? सूरत में। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है आपका सूरत। 1613 में, 1613 में अंग्रेजों ने अपनी व्यापारिक कोठी या फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की? सूरत में, सूरत में। अब देखिए 1608 में, 1608 में कैप्टन हॉकिंस आ चुका था व्यापार की अनुमति लेने, व्यापार की अनुमति लेने आ चुका था। मैंने बताया था पिछले क्लास में कि कैप्टन हॉकिंस 1608 में आया था जहांगीर के दरबार में, और जहांगीर के दरबार में यहाँ पर उसे परमिशन तो नहीं मिली थी, अनुमति नहीं मिली थी, व्यापार की अनुमति नहीं मिली थी, बट उसे एक टाइटल मिला था, इंग्लिश खां का टाइटल मिला था। किसको? कैप्टन हॉकिंस को। उसके बाद ये हुआ, उसके बाद ये हुआ कि इनको फैक्ट्री स्थापित करने की, यानी बोलना चाहिए व्यापारिक कोठी ये कैसे स्थापित कर पाए। तो हुआ ये था, ये सोलह सौ तेरह के पहले, सोलह सौ तेरह के पहले 1612 की बात है, 1612 की बात है। उस समय, उस समय मुगल शासक जो है पुर्तगालियों से थोड़ा, पुर्तगालियों की शक्ति से थोड़ा डरा करते थे, यानी पुर्तगाली व्यापारी जो बोलते थे वो किया करते थे। तो शुरुआत के दौर में जब कैप्टन हॉकिंस आया था तो व्यापार की अनुमति वहां पर नहीं दी गई, और उसके पीछे का भी रीजन कौन था? पुर्तगाली ही थे। तो यानी पुर्तगाली को समाप्त करेंगे कौन? अंग्रेज। और कब करेंगे? 1612 में। और 1612 में होगा बैटल ऑफ स्वाली, या स्वाली का युद्ध होगा। तो 1612 में क्या होगा? बैटल ऑफ स्वाली होगा। तो 1612 में क्या होगा? बैटल ऑफ स्वाली होगा, बैटल ऑफ स्वाली, स्वाली का युद्ध, स्वाली का युद्ध। इसमें क्या होगा? एक अंग्रेज अधिकारी आएगा जिसका नाम होगा captain Best, captain Best, captain Best. और कैप्टन बेस्ट के द्वारा पुर्तगालियों को पराजित कर दिया जाएगा। इसमें पुर्तगाली हार जाएंगे, डिफीट हो जाएंगे, पुर्तगाली हार जाएंगे। और यहां पर अंग्रेजों की शक्ति, अंग्रेजों की शक्ति दिखा दी जाएगी किनको, पुर्तगालियों को। और आगे चलकर अंग्रेजों को, अंग्रेजों ने क्योंकि पुर्तगालियों को हरा दिया, इस कारण से यहाँ पर मुगल शासक जहांगीर के द्वारा इनको व्यापारिक कोठी या फैक्ट्री बनाने की अनुमति देंगे। और ये कहाँ बनेगा आपका व्यापारिक कोठी? 1613 में बनेगा, कहाँ? सूरत में। तो उसके पिछले की कहानी क्या थी कि 1612 में बैटल ऑफ स्वाली, स्वाली कहाँ पड़ेगा याद रखना, गुजरात में पड़ेगा। गुजरात या स्वाली में इनको हराया गया पुर्तगालियों को। उसके बाद ही व्यापारिक अनुमति मिली कि इनको अंग्रेजों को या व्यापारिक कोठी बसाने की अनुमति मिली अंग्रेजों को। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? तो उनकी स्थापना लुई 14 के टाइम में, लुई 13 के टाइम में, लुई 15 के टाइम में या लुई 16 के टाइम में, किनके टाइम में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई ये पूछा है। तो यहाँ पर लुई 14, इसे इस टाइप से लिखा रहेगा एग्जाम में, लुई 14, लुई 14, लुई 14 के टाइम में, लुई 14 के टाइम में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। तो ये टाइम कौन सा था? लुई 14 का टाइम था सोलह सौ चौंसठ। 1664 में इन लुई 14 के एक मंत्री हुआ करते थे जिनका नाम था कोलबर्ट, कोलबर्ट। और कोलबर्ट की सहायता से ही फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। और पूछा जाएगा आपको कि ये फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत कब आई, तो भारत में, भारत में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी 1668 में आई। 1668 में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत पहुंची। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से यूरोपियों में से कौन सा एक स्वतंत्रता पूर्व भारत में व्यापारी रूप से अंत में आए? सबसे लास्ट में व्यापार करने कौन आए? सबसे लास्ट में व्यापार करने डच आए, इंग्लिश आए, फ्रांसीसी आए या पुर्तगाली आए। तो सबसे पहले मैं आपको क्रम ही बता देता हूं कि सबसे पहले कौन आए, उसके बाद कौन आए, उसके बाद कौन आए, उसको आप जान लीजिए। तो सबसे पहले आपके भारत में आए थे पुर्तगाली। पुर्तगाली यूरोपियों में कौन आए थे? पुर्तगाली। 1498 में आपको वास्को डी गामा आ चुका था। पुर्तगालियों के बाद, पुर्तगालियों के बाद नीदरलैंड के निवासी या हॉलैंड के निवासी डच आए। डचों के बाद आपके भारत में आए अंग्रेज, अंग्रेज और अंग्रेजों के बाद सबसे अंतिम, सबसे लास्ट में आएंगे फ्रांसीसी, सबसे लास्ट में फ्रांसीसी आएंगे। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? फ्रांसीसी। सबसे लास्ट में आने वाले फ्रांसीसी। और सबसे पहले पूछता तो आप क्या बताते? पुर्तगाली। आपको एक क्रम में जमाने भी एग्जाम में दे सकता है कि क्रम में इसे जमाइए। भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? वॉरेन हेस्टिंग, लॉर्ड एमहर्स्ट या रॉबर्ट क्लाइव या विलियम बेंटिक। विलियम बेंटिक। तो यहां पर, यहां पर ब्रिटिश साम्राज्य के संस्थापक का श्रेय जाएगा लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव को, रॉबर्ट क्लाइव को। रॉबर्ट क्लाइव ने, रॉबर्ट क्लाइव ये हुआ था बंगाल का पहला गवर्नर। रॉबर्ट क्लाइव जो था बंगाल का पहला गवर्नर था, बंगाल का पहला गवर्नर और इसने ब्रिटिश शक्ति को, ब्रिटिश शक्ति को बैटल ऑफ प्लासी में, प्लासी के युद्ध के पश्चात स्थापित की थी, ब्रिटिश शक्ति को स्थापित की थी प्लासी के युद्ध के बाद। और ये प्लासी का बैटल ऑफ प्लासी जो हुआ वो हुआ आपका सत्रह सत्तावन में, सत्रह सत्तावन में। तो यहाँ पर बंगाल का पहला गवर्नर बना था आपका रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव ने क्या किया, बैटल ऑफ प्लासी लड़ा और बैटल ऑफ प्लासी में जीतने के बाद यहाँ ब्रिटिश शक्ति को स्थापित किया। क्लियर है? तो आपका पूछा है ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना कौन किया, तो आप बताएंगे रॉबर्ट क्लाइव ने की। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसने राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की? मुर्शिदाबाद जो जगह पड़ेगा आपका बंगाल में और मुंगेर पड़ेगा बिहार में। तो ये उस समय की बात है जब आपका बैटल ऑफ प्लासी हो चुका था। बैटल ऑफ प्लासी 1757 में हो चुका था, जिसमें जो सिराजुद्दौला जो बंगाल के नवाब थे वो पराजित हो गए थे, वो हार गए थे। उसके बाद हुआ यह कि आगे चलकर मीर, मीर कासिम को शासन मिला, मीर कासिम को शासन मिला और मीर कासिम ने क्या किया, जो राजधानी थी मुर्शिदाबाद उसे मुंगेर स्थानांतरित कर दी, मुंगेर स्थानांतरित कर दी। और किसने की? मीर कासिम ने। ये कौन है? बंगाल का नवाब। अब इसने ऐसा क्यों किया? मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित करने का रीजन क्या था? तो हुआ यह था कि वहां पर जब आपके बैटल ऑफ प्लासी में सिराजुद्दौला नवाब जब यहां पर हार जाते हैं, हारने के बाद जितने भी नवाब बनेंगे आगे सिराजुद्दौला के बाद, सब एक कठपुतली की तरह कार्य करते थे, अंग्रेजों की कठपुतली पपेट बन के रह गए थे। और अंग्रेज जब चाहे इन्हें परेशान करते थे, जितना चाहे पैसा इनसे डिमांड किया करते थे। इस चीज से यहाँ के नवाब परेशान रहते थे और इसी चीज से परेशान होने के कारण यहाँ पर जब मीर कासिम नवाब बनता है तो मीर कासिम क्या करेगा, अपनी राजधानी बंगाल से यानी मुर्शिदाबाद से ले जाएगा कहाँ, मुंगेर बिहार में, ताकि अंग्रेज इसे बार बार परेशान ना कर सके, ना कर सके। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से एक शासक ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी। किसने अंग्रेजों को दीवानी अधिकार दिए, दीवानी राइट्स दिए, इसके बारे में आपको पूछा है। तो यहाँ पर देखिए, फर्रुख सियर, शाह आलम प्रथम, शाह आलम द्वितीय, सुजाउद्दौला, सुजाउद्दौला। तो ये टाइम है उत्तर मुगल काल का टाइम। और अंग्रेजों को जो दीवानी अधिकार मिले, दीवानी अधिकार वो मिले थे बक्सर के युद्ध के पश्चात, बक्सर के युद्ध के पश्चात। तो सत्रह सौ, सत्रह सौ पैंसठ में, सत्रह सौ चौंसठ में जो बक्सर का युद्ध हुआ उसके बाद हुई थी इलाहाबाद की संधि। उसी में शाह आलम द्वितीय के द्वारा, शाह आलम द्वितीय के द्वारा, option number C, Shah Alam द्वितीय के द्वारा यहां पर दीवानी अधिकार प्रदान कर दिए गए थे। किसको? किसको? अंग्रेजों को, अंग्रेजों को। तो अंग्रेजों को दीवानी अधिकार किसने दिए? शाह आलम द्वितीय ने दिए, शाह आलम द्वितीय ने दिए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 1760 में प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध किसके खिलाफ लड़ा गया? वांडीवास का युद्ध ये था तृतीय, तृतीय फ्रांसीसियों के बीच तीसरा लड़ा गया युद्ध था फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच। ये वांडीवास का युद्ध किसके बीच हुआ था? फ्रांसीसी व अंग्रेजों के बीच, अंग्रेजों के बीच। और इस युद्ध में, इस युद्ध में फ्रांसीसी बुरी तरीके से पराजित हुए, जिसे हम जानते हैं वांडीवास के युद्ध के साथ, यानी कि वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजों के खिलाफ, अंग्रेजों के खिलाफ कौन हार गए आपके? फ्रांसीसी हार गए। तो ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? करेक्ट होगा। और ये युद्ध किन के बीच लड़ा गया? फ्रांसीसी और अंग्रेजों के बीच लड़ा गया। एक और युद्ध याद रखिएगा जिसमें अंग्रेजों ने एक और व्यापारिक जो कंपनी बनकर आई थी भारत में, उन्हें बाहर बाहर किया था, और वो युद्ध है बेदरा का युद्ध। बेदरा का युद्ध, बेदरा का युद्ध होगा 1759 में, 1759 में, 1759 में। तो 1759 में और 1760 में होगा वांडीवास, और 1759 यानी एक साल पहले ही होगा बेदरा का युद्ध। इस सब बेदरा के युद्ध में अंग्रेजों के द्वारा डचों को पराजित कर दिया जाएगा, डचों को बाहर कर दिया जाएगा और डचों को पराजित कर दिया जाएगा इस युद्ध में। तो आपको पूछेगा कि बेदरा के युद्ध में कौन पराजित हुए थे, तो आप बताएंगे डच। और आपको पूछेगा वांडीवास में कौन समाप्त हो गया, तो आप बताएंगे फ्रांसीसी पूरी तरीके से यानी बुरी तरीके से हार चुके थे इस युद्ध में, इस युद्ध में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, राजा रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे? सिख शासक राजा रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे, ये पूछा आपको। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, ये सुकर चाकिया मिसल से संबंधित थे। राजा रणजीत सिंह से संबंधित एक और क्वेश्चन आएगा कि यहाँ पर एक अमृतसर की संधि हुई थी जो बहुत फेमस है, एग्जाम में पूछा भी गया है, अमृतसर की संधि, अमृतसर की संधि। तो राजा रणजीत सिंह और मेटकॉफ के बीच, एक अंग्रेज अधिकारी मेटकॉफ के बीच एक संधि हुई थी जिसे हम बोलते हैं अमृतसर की संधि, और ये हुई थी 1809 ईस्वी में, 1809 ईस्वी में। तो याद रखिएगा रणजीत सिंह और मेटकॉफ के बीच एक संधि हुई थी जिसे हम लोग जानते हैं अमृतसर की संधि के साथ या ट्रीटी ऑफ अमृतसर के नाम से, जिसे हम जानेंगे कि ये कब हुआ था, 1809 में, 1809 में। एग्जाम का पूछा हुआ क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि अमृतसर की संधि किन के किन के बीच हुई, तो राजा रणजीत सिंह और किसके बीच, मेटकॉफ के बीच, मेटकॉफ के बीच। क्लियर है। टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ किस युद्ध में मारे गए और कब मारे गए, तो यहां पर दिया हुआ है 1857, 1799, 1793, 1769। तो यहाँ मैसूर साम्राज्य के, मैसूर साम्राज्य के एक शासक हुआ करते थे जिनका नाम था टीपू सुल्तान। और टीपू सुल्तान जो है 1799 में, 1799 में श्रीरंगपट्टनम में इनकी मृत्यु हुई, श्रीरंगपट्टनम में, श्रीरंगपट्टनम में मृत्यु हुई। और यहां पर जो 1799 में जो युद्ध हुआ था उसे बोलेंगे हम लोग फोर्थ एंग्लो मराठा वॉर या चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। इस चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में यहाँ पर टीपू सुल्तान मारा गया अंग्रेजों के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा, और पूरा मैसूर साम्राज्य वहां पर समाप्त हो गया। कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Cornwallis, Warren Hasting, Lord Wellesley, Lord William Bentinck. तो यहाँ पर जब एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल नाम से एक संस्था की स्थापना की गई तो उस समय जो गवर्नर थे, गवर्नर जनरल थे, उनका नाम क्या था? Lord Warren Hasting, Lord Warren Hasting. तो इनसे संबंधित कुछ चीजें जान लेते हैं। लॉर्ड ऑफ वॉरेन हेस्टिंग को बंगाल का, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बोला जाता है। याद रखिएगा, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बोला जाता है, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल। देखिए लाइन से इस चीज को ध्यान दीजिएगा, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बोला जा रहा है किसको? वॉरेन हेस्टिंग को। और यही था बंगाल का अंतिम गवर्नर। लाइन को ध्यान से समझिए एकदम, यानी कि एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल गलत होने के चांसेस रहते हैं। ये जो था बंगाल का अंतिम गवर्नर भी हुआ, बंगाल का अंतिम गवर्नर। तो बंगाल का अंतिम गवर्नर पूछे या बंगाल का पहला गवर्नर पूछे, ये दोनों कौन था? Lord Warren Hasting. यही आपको पूछेगा बंगाल का पहला गवर्नर, तो बंगाल का पहला गवर्नर था रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव बंगाल का पहला गवर्नर। बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन? Warren Hastings. साथ ही साथ बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन बना? वो भी बना वॉरेन हेस्टिंग। इसी के टाइम में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल बना, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई, एशियाटिक सोसाइटी। और इस एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना 1784 में, सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स ने की, विलियम जोन्स ने की, विलियम जोन्स ने की। एशियाटिक सोसाइटी और बंगाल की स्थापना विलियम जोन्स ने की। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया? समाप्त किया, शुरू किया नहीं बोला है, समाप्त किया बोला है। तो ड्यूअल सिस्टम में क्या होता था, द्वैत शासन में क्या होता था? यहां पर दीवानी अधिकार, दीवानी राइट्स अंग्रेज रख लिए थे अपने पास, और प्रशासन या एडमिनिस्ट्रेशन के राइट किनके पास होते थे? नवाब के पास। नवाब के पास प्रशासन के अधिकार थे और दीवानी अधिकार यानी कर वसूलने के अधिकार अंग्रेज अपने पास रखे थे। और इस प्रणाली की शुरुआत, इस ड्यूअल सिस्टम की शुरुआत की थी रॉबर्ट क्लाइव ने शुरुआत की थी। और पूछा आपको है किसने समाप्त किया, तो आप बताएंगे वॉरेन हेस्टिंग ने इसे समाप्त किया, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। वॉरेन हेस्टिंग ने द्वैत शासन को क्या किया था? समाप्त किया था। और पिछले क्वेश्चन में बताया बंगाल का गवर्नर कौन? रॉबर्ट क्लाइव। और बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन? Warren Hastings. एक और ऑप्शन आपको दिख रहा है Lord Cornwallis, option number B जो दिख रहा है लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस को हम किस नाम से जानते हैं? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को हम लोग जानते हैं सिविल सेवा के जन्मदाता के नाम से, यानी सिविल सेवा की शुरुआत इन्होंने ही की थी, इन्होंने ही की थी। तो सिविल सेवा के जन्मदाता के रूप में इन्हें जाना जाता है, सिविल सेवा के जन्मदाता, सिविल सेवा के जन्मदाता के रूप में इन्हें जाना जाता है। साथ ही साथ कॉर्नवालिस को एक और चीज का श्रेय जाता है, इन्होंने ही स्थायी बंदोबस्त की, परमानेंट सेटलमेंट की भी शुरुआत की थी। भू राजस्व व्यवस्था यानी स्थायी बंदोबस्त की शुरुआत करने वाले भी, परमानेंट सेटलमेंट की शुरुआत करने वाले भी यही थे, स्थायी बंदोबस्त। ठीक है, तो यहाँ पर लॉर्ड कॉर्नवालिस ने सिविल सेवा के जन्मदाता थे और साथ ही साथ ये क्या थे, स्थायी बंदोबस्त की भी शुरुआत इन्होंने की थी। क्लियर है? तो आज हम जो चीजें देख रहे थे, मुगल काल से धीरे धीरे हम मॉडर्न इंडिया की तरफ बढ़ रहे हैं। अब अगले सीरीज में आपको क्या मिलेगा, मॉडर्न इंडिया के या आधुनिक भारत के प्रश्नों को हम देखेंगे और इस सीरीज को हम कंटिन्यू करते रहेंगे। तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। धन्यवाद।